ये डायनासोर का प्रजाति कांग्रेस का समर्थन क्यों करने लगता है, समझ में नहीं आता है। पाकिस्तान के एक मंत्री रहे हैं फवाद चौधरी, वो बोल रहे हैं कि मोदी को रोकना है तो कांग्रेस को वोट करना जरूरी है। मतलब कि ये भारत के चुनाव में पाकिस्तान को क्यों इंटरेस्ट हो जाता है? भारत जो है पाकिस्तान को खत्म करने वाला है और कांग्रेस भी खत्म होने वाला है। जैसे डायनासोर खत्म हो गया ना, वैसे कांग्रेस और पाकिस्तान दोनों खत्म होने वाले हैं। मोदी जी 400 के पार जाएंगे और पूरी मजबूती के साथ भाजपा की सरकार बनेगी और इस बार जो है आधा पाकिस्तान यानी पूरा पीओके जो है भारत का अभिन्न अंग बन जाएगा।
प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा हमने लव जिहाद सुना, लैंड जिहाद सुना, अब वोट जिहाद भी है।
कभी बुरका जिहाद हो जाता है, कभी और ना जाने हलाला और तीन तलाक, ना जाने कौन कौन सा जिहाद हो जाता है। अरे उस पर आवाज़ उठाइए। कांग्रेस तो आप लोगों को वोट बैंक बना के रखा, आप लोगों के साथ जो है हलाला होते रहा, कांग्रेस चुप रहा।
तो क्या लग रहा है कि जिस तरीके से कांग्रेस की जो विचारधारा है, एक तो टुकड़े टुकड़े गैंग को टिकट दिया, दूसरी
कांग्रेस का विचारधारा भी है ना, गांधी जी का जो आखिरी सपना था कांग्रेस को खत्म करना, वो आखिरी सपना को पूरा करेंगे। मोदी जी ने सवाल किया, तीन चैलेंज किया कि आप जो है कांग्रेसी लिख के दो कि आप जो है संविधान के साथ खिलवाड़ नहीं करोगे, पहला चैलेंज। दूसरा चैलेंज उन्होंने किया कि कांग्रेसी लिख के दे कि आप जो है दलितों का और ओबीसी का आरक्षण जो है मुसलमानों को नहीं देंगे। तीसरा चैलेंज उन्होंने ये किया कि जिस जिस राज्य में कांग्रेस की सरकार है वहां पे दलित और ओबीसी आरक्षण के साथ कांग्रेस किसी भी प्रकार का खिलवाड़ ना करेगा, ये गारंटी लिख के दे। कांग्रेस की तो कोई गारंटी नहीं है और मोदी की तो गारंटी की भी गारंटी है।
दोस्तों नमस्कार। जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के भाषण में तीन चैलेंज दिए गए, शहजादे या कांग्रेस के लिए कहा गया कि जिस तरीके से आज जो संविधान को बदलने की बात कर रहे हैं, अगर राहुल गांधी या शहजादे या कांग्रेस पार्टी के जो आला कमान हैं वो लिख करके दें कि हम संविधान में ये देते हैं कि मुसलमानों को आरक्षण नहीं देंगे, इस तरह के तीन चैलेंज दिए गए। और सबसे बड़ी बात है, आज इस पर हम चर्चा करेंगे। और दूसरा सवाल यह भी रहेगा कि आखिरकार हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के पद पर पाकिस्तान का क्या इंटरेस्ट है कि किस तरीके से यहाँ की राजनीति चले। आज इस विशेष चर्चा पर हमारे साथ मनीष कश्यप है, युवा नेता, फायर ब्रांड। आपने देखा होगा कि कितनी वीडियोस वायरल हुई और वहां पर जो प्यार युवाओं का मिला वो देखते हुए आज भाजपा में पूरा भगवा में हो चुके हैं। तो आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।
मनीष जी, शुरुआत कहां से करें? पहले तो ये
और सबसे बड़ी बात है कि भारत में चुनाव होता है तो ये चौवन्नी छाप पाकिस्तानी सब जो है ये डायनासोर का प्रजाति कांग्रेस का समर्थन क्यों करने लगता है, समझ में नहीं आता है। पाकिस्तान के एक मंत्री रहे हैं फवाद चौधरी, वो बोल रहे हैं कि मोदी को रोकना है तो कांग्रेस को वोट करना जरूरी है। जरा सोचिए, मतलब कि ये भारत के चुनाव में पाकिस्तान को क्यों इंटरेस्ट हो जाता है और वो भी पाकिस्तानियों को जो है वो कांग्रेसियों में क्यों इंटरेस्ट हो जाता है? अरे पाकिस्तानियों कान खोल के सुन लो, डायनासोर की प्रजाति तुम लोगों को भी बना देंगे। भारत दुनिया के नक्शे से भारत जो है पाकिस्तान को खत्म करने वाला है और कांग्रेस भी खत्म होने वाला है। जैसे डायनासोर खत्म हो गया ना, वैसे कांग्रेस और पाकिस्तान दोनों खत्म होने वाले हैं। इसलिए ये एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। कांग्रेसी जो है पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं, मणिशंकर अय्यर जो है चुनाव से पहले पाकिस्तान जाते हैं, वहाँ से सपोर्ट मांगते हैं। भाई भारत में कौन पाकिस्तानी आके वोट करने लगेगा? या आ, भारत में कुछ लोगों के आका जो है पाकिस्तान में बैठे हैं क्या? तो ये सारी चीज़ें भारत के राष्ट्रवादी लोग, सनातनी लोग, आ, भारत की ईमानदार जनता जो है समझ चुकी है। और इस बार जो है ऐसा चोट करेगी ये कांग्रेसियों को, ये डायनासोर की प्रजातियों को, कि कांग्रेस तो विलुप्त होगा ही होगा, मोदी जी 400 के पार जाएंगे और पूरी मजबूती के साथ भाजपा की सरकार बनेगी। और इस बार जो है आधा पाकिस्तान यानी पूरा पीओके जो है भारत का अभिन्न अंग बन जाएगा।
अच्छा, बात तो एक ये भी आ रही है कि अब प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा हमने लव जिहाद सुना, लैंड जिहाद सुना, अब वोट जिहाद भी है। अब कहीं ना कहीं पाकिस्तान का भी
देखिए ये यूपी में यूपी में आ, कभी भुरका जिहाद हो जाता है, कभी और ना जाने हलाला और तीन तलाक, ना जाने कौन कौन सा जिहाद हो जाता है। अरे उस पर आवाज़ उठाइए, उससे जो है मुसलमानों का भला होगा और मुसलमानों का भला जो है नरेंद्र मोदी ही करेंगे। कांग्रेस तो आप लोगों को वोट बैंक बना के रखा, आप लोगों के साथ जो है हलाला होते रहा, कांग्रेस चुप रहा। आप लोगों को मजबूरी में गर्मी के दिन में भुरका पहन के जो है सड़कों पर उतरना पड़ा। कौन औरत या महिला या लड़की चाहेगी कि गर्मी के दिन में वो काला कलर का मोटा सा भुरका जो है पहन के जो है नोएडा की सड़कों पे या दिल्ली की सड़कों पे, मुंबई की सड़कों पे घूमे? उस समय आपने कुछ नहीं बोला। आपके कम्युनिटी में अनेकों महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ, आप लोगों ने कुछ नहीं बोला। अरे उस पर बोलिए, जो गलत है उस पर बोलिए। नरेंद्र मोदी जी बहुत सक्षम प्राइम मिनिस्टर हैं, देश को मजबूत कर रहे हैं और जरूरत पड़ेगी तो बहन जी आपको भी मजबूत करेंगे नरेंद्र मोदी जी। लेकिन अगर आप लोग सोचेंगे कि वोट जिहाद कर दें तो ये छप्पन इंच के सीने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अभी देश के प्रधानमंत्री हैं। आप लोगों को, आप लोगों का मनसा एकदम सफल नहीं होने देंगे। आजम खान की स्थिति देख लीजिए और मुख्तार अंसारी की स्थिति देख लीजिए, और उसके बाद से एक और जो था अतीक अहमद, उसका स्थिति देख लीजिए। अगली बारी आपकी ना हो, इसके लिए जो विकास दुबे भी, जो भी, अरे जो देश के खिलाफ है उसका प्रॉपर व्यवस्था जो है भारतीय जनता पार्टी आ, की सरकार, नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी जिस जिस राज्य में है वहाँ के मुख्यमंत्री प्रॉपर बुलडोजर के साथ जो है प्रॉपर व्यवस्था करते हैं।
विकास दुबे भी थे। अच्छा, अब तो आपने भगवा रंग तो आपके ऊपर चढ़ ही गया है।
पहले नहीं चढ़ा था क्या? पहले जय श्री राम नहीं कहता था क्या? पहले अपने धर्म की बात नहीं करता था क्या? देश के विकास की बात नहीं करता था क्या? एकदम बिल्कुल करता था। हाँ, लेकिन हमें इस बात का ख्याल रहे कि हम अपने देश के साथ साथ, अपने धर्म के साथ साथ हम ये कभी भी प्रयास ना करें कि दूसरे के धर्म के भावनाओं का, मतलब कि दूसरे धर्म को मानने वाले लोगों के भावनाओं के साथ खिलवाड़ के कभी भी ये नहीं।
मेरा सवाल थोड़ा अलग है कि जिस तरीके से लैंड जिहाद, वोट जिहाद जो हुआ है, वोट जिहाद का जो एग्जाम्पल है वो तो देख देखने को मिल रहा है ना।
हाँ बिल्कुल। देखिए लव,
बंगाल जाओगे सतहत्तर परसेंट वोट होती है। अगर जहां हम भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली की वापसी की बात करते हैं वहां उनचास परसेंट वोट होता है।
देखिए इस पे इस देखिए इस पे इस पे मैं एक चीज़ मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। सियालकोट एक जगह है जो अभी पाकिस्तान में है और बॉर्डर से जो है, भारत के बॉर्डर से जो है सिर्फ और सिर्फ तीस पैंतीस किलोमीटर है। वहाँ पे ढाई लाख हिंदू थे और एक लाख पैंतीस हजार मुसलमान थे। एक लाख पैंतीस हजार मुसलमान थे और ढाई लाख हिंदू थे। आज़ादी के समय में ये चर्चा हुआ कि सियालकोट पाकिस्तान को दिया जाए कि हिंदुस्तान को। तो हिंदुस्तान वाले चाहते थे सियालकोट इंडिया में आ जाए, पाकिस्तान वाले चाहते थे सियालकोट पाकिस्तान में चले जाए। तो भारत और पाकिस्तान के उस समय के नेता, भारत के कमजोर प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और उस समय पाकिस्तान के जो है जनक जो मतलब कि जिन्ना, इन दोनों का मीटिंग हुआ, बैठक हुआ और उसके बाद निर्णय लिया गया कि यहाँ के लोग वोट करेंगे और जिसकी जितनी जो वोट में जीत जाएगा अगर तो हिंदुस्तान को दिया जाएगा या पाकिस्तान को दिया जाएगा, लेकिन वोट से डिसाइड होगा। पाकिस्तान के पक्ष में उस समय शायद से डेढ़ लाख के आसपास वोट पड़ा पाकिस्तान के पक्ष में, और हिंदुस्तान के पक्ष में उस समय जो है एक लाख दस हजार या एक लाख बीस हजार के आसपास वोट पड़ा। हिंदुओं की संख्या ढाई लाख, हिंदुओं की संख्या ढाई लाख, मुसलमानों की संख्या सिर्फ और सिर्फ एक लाख पैंतीस हजार। अगर पूरे मुसलमान हंड्रेड परसेंट भी वोट करते तो एक लाख पैंतीस हजार होता, एक लाख पचास हजार वोट पड़ा। हिंदू अगर फिफ्टी परसेंट भी वोट करते तो एक लाख पच्चीस हजार होता। हिंदुओं का वोट कम हो गया, यानी हिंदू पचास परसेंट से भी कम निकले वोट करने के लिए, और कुछ हिंदू जो है मुसलमानों के फेवर में वोट किया और सियालकोट जो है आज पाकिस्तान में चला गया। और जो ढाई लाख हिंदू जो है आज़ादी के समय में सियालकोट में थे, आज उनकी संख्या छः सौ है। Only six hundred Hindu people in Sialkot. अब जरा सोचिए, ये चीज़ें अगर आज के समय में आप लोग घर में बैठ के वोट के दिन पे चुपचाप रहेंगे तो यकीन मानिए कि कल आपकी बच्ची, आपकी बेटी, आपकी पत्नी, आपके बच्चे के साथ अगर गलत हो रहा है तो उसके लिए आप दोषी हैं। तो आज जो है वोट कीजिए और जो ये ले वोट जिहाद की बात कर रहे हैं उनको करारा सबक सिखाइए। बंगाल में, केरल में और राज्यों में भी, तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनवाइए जल्द से जल्द, और लोकसभा का चुनाव तो भारतीय जनता पार्टी जीत ही रही है।
अच्छा, सबसे बड़ा सवाल है कि जिस तरीके से पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, फिर या फिर हम देश के अंदर जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है जेएनयू, जेएनयू है।
गलत बात, गलत बात। चौवन्नी छाप पाकिस्तान,
तो सबसे बड़ी बात है जेएनयू
चौवन्नी छाप पाकिस्तान पहले कहिए एक बार, चौवन्नी, हाँ,
चवन्नी छाप पाकिस्तान। अच्छा, अगर बात करें जेएनयू की, जेएनयू के बड़े आ, कहते हैं कि बड़े बड़े वहां से धुरंधर निकलते हैं। एक वहां से कन्हैया कुमार भी हैं जो आपके बिहार से आते हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग, देश के देश के टुकड़े करने वाले, जो विचार विचारधारा रखने वाले, उनको कांग्रेस टिकट देती है।
टुकड़े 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 के सरदार करने वाले नहीं, हाँ विचारधारा, वो लोग दे देखिए वो लोग देश का टुकड़ा कभी नहीं कर सकता। उसके पहले जो है वो लोग टुकड़ों टुकड़ों में बढ़ जाएंगे। देश का टुकड़ा कोई नहीं कर सकता। अगर ऐसा सोच कोई रखता है तो देश के लोग उन लो, वैसे वैसे लोगों को सबक सिखाते हैं। बेगूसराय में इनको पूरा तरीके से, बुरी तरीके से वहाँ के लोगों ने हराया। साढ़े चार लाख वोट के आसपास के मार्जिन से ये वहाँ से हारे। उसके बाद से बिहार में जो है तेजस्वी यादव ने इनका पूरा नो एंट्री लगा दिया, बैन कर दिया। अभी दिल्ली से चुनाव लड़ रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से, जहां पे मनोज तिवारी दो बार जीत चुके हैं और चौदह हज़ार छः सौ करोड़ रुपया का उन्होंने वो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में काम करा है। जो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली शीला दीक्षित के समय में, शीला दीक्षित की सरकार नॉर्थ ईस्ट दिल्ली को अछूत समझती थी कि मतलब यहाँ पे डेवलपमेंट का काम नहीं करना है, दिल्ली के झुग्गी झोपड़ी वाले गरीब लोग जो है नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में जाके रहेंगे, एकदम काम नहीं होता था। वो मनोज तिवारी ने नॉर्थ ईस्ट दिल्ली को चमका दिया और वहाँ पे जो है टुकड़े टुकड़े गैंग के सरदार जेएनयू को बदनाम करके बेगूसराय में अपने भाग्य को आजमा के वहाँ से तो हंड्रेड परसेंट चार लाख से ज़्यादा वोट से यहाँ पे भी हारेंगे और मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे और मनोज तिवारी तीसरी बार सांसद बनेंगे।
तो क्या लग रहा है कि जिस तरीके से कांग्रेस की जो विचारधारा है, एक तो टुकड़े टुकड़े गैंग को टिकट दिया, दूसरी
कांग्रेस का विचारधारा भी है, कांग्रेस का कुछ विचारधारा भी है क्या?
नहीं, सबसे ज्यादा राज तो उन्होंने ही किया ना अभी तक।
देखिए, गांधी जी ने जब देश आज़ाद हुआ तो साफ साफ कह दिया था, देश आज़ाद हुआ था तो साफ साफ कह दिया कि कांग्रेस को अब भंग कर देना चाहिए। ये मेरी बातें नहीं है, ये राहुल गांधी से पूछिएगा, कांग्रेसियों से पूछिएगा, गूगल पे सर्च मारिएगा, किताबें जो है गांधी जी का किताबें आप पढ़ लीजिएगा। तो गांधी जी ने साफ साफ कहा था कि कांग्रेस को भंग कर देना चाहिए, कांग्रेस को ख़त्म कर देना चाहिए। कांग्रेस को जो है अब नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह की जोड़ी जो है, जेपी नड्डा जो है साथ में मिलके जो है भारतीय जनता पार्टी के सारे नेता और भारतीय जनता पार्टी के सारे कार्यकर्ता जो है गांधी जी के वो आखिरी सपना, गांधी जी का जो आखिरी सपना था कांग्रेस को ख़त्म करना, वो आखिरी सपना को पूरा करेंगे। और आपको जो है दो हज़ार उनतीस के चुनाव के समय में आप जो है खुद देखेंगे कि जैसे डायनासोर धरती से विलुप्त हो गया, वैसे ही कांग्रेस जो है भारत से विलुप्त हो जाएगा और कांग्रेसी लोग जो है पाकिस्तान में जाके चुनाव लड़ेंगे।
अब तो एक और सवाल खड़ा हुआ, मंगलसूत्र की बड़ी चर्चा हो रही है। प्रधानमंत्री कई बार अपनी सभाओं में भी बोल चुके हैं कि कांग्रेस की जो विचारधारा है वो कह रही है कि जो पिछड़ा वर्ग है या अल्पसंख्यक है, जो उसके बाद एक्सरा कराए एक्सरा कराने के बाद उनका जो संपत्ति है अल्पसंख्यकों में बांट देंगे। और नरेंद्र मोदी हैं कि पूरे देश को लूट रहे हैं और बड़े बड़े घरानों को भर रहे हैं।
देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने गरीबों के लिए काम किया और आज दलित और पिछड़ा की स्थिति अगर खराब है तो उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है कांग्रेस। मोदी सरकार ने उसको के उत्थान के लिए जब काम करना शुरू किया, दलितों के उत्थान के लिए, कि अरे दलित और पिछड़ा जो है पहले तो हमें वोट करते थे और मोदी जी तो आते ही इनका विकास करना शुरू कर दिए और ये लोग मोदी जी का जम के साथ दे रहे हैं, तो ये लोग जो है उल्टा सीधा चीज़ें लेके आने लगे। और कमाल की बात यह है कि इन लोगों को लगता है कि एक विशेष समुदाय के वोट से ये लोग चुनाव जीत जाएंगे, इसलिए चार परसेंट आरक्षण दलित और ओबीसी समाज के लोगों का छीन के जो है इन लोगों ने विशेष समुदाय को दिया। मोदी जी ने सवाल किया, तीन चैलेंज किया कि आप जो है कांग्रेसी लिख के दो कि आप जो है संविधान के साथ खिलवाड़ नहीं करोगे, पहला चैलेंज। दूसरा चैलेंज उन्होंने किया कि कांग्रेसी लिख के दे कि आप जो है दलितों का और ओबीसी का आरक्षण जो है मुसलमानों को नहीं देंगे। तीसरा चैलेंज उन्होंने ये किया कि जिस जिस राज्य में कांग्रेस की सरकार है वहां पे दलित और ओबीसी आरक्षण के साथ कांग्रेस किसी भी प्रकार का खिलवाड़ ना करेगा, ये गारंटी लिख के दे। कांग्रेस की तो कोई गारंटी नहीं है और मोदी की तो गारंटी की भी गारंटी है, तो देश के लोग जो है मोदी जी के साथ हैं।
एक और आरोप लगता है, जैसे अब तो भाजपा नेता हैं आप, भाजपा के ऊपर ही लगता है कि जब से भाजपा आई है तब से हिंदू मुसलमान होने लगा, अब तो सीधा सीधा मोदी जी के भाषणों में मुसलमान शब्द प्रयोग किए जा रहे हैं।
देखिए, ये विपक्षी दंगाई लोग जिन्होंने भारत में ना जाने कितने सारे दंगे कराए और कितने सारे हिंदुओं को मरने के लिए मजबूर कर दिए हैं। आपने कश्मीर की स्थिति देखा, भागलपुर में बिहार में दंगा हुआ था आज से तीस पैंतीस साल पहले। बंगाल में आज़ादी के बाद देश में सबसे बड़ा दंगा हुआ था बंगाल में, इतिहास के पन्ने में और किताबों में कभी नहीं पढ़ाया गया। जब देश आज़ाद हो रहा था उस समय गांधी जी जो है बंगाल में जाके जो है वहाँ पे बैठे थे धरना प्रदर्शन पे, और हिंदुओं को लगातार काटा जा रहा था। जहाँ जहाँ मुस्लिम बहुल क्षेत्र था वहाँ पे जो है जिन्ना की पार्टी जो है मुस्लिम लीग जो है चुनाव जीत गई थी। इन सब चीज़ों के बारे में कभी नहीं बताया गया। सांप्रदायिक विचारधारा के लोग हैं, दंगाई विचारधारा के लोग हैं, और इन लोगों ने खूब दंगा कराया। अब नरेंद्र मोदी की सरकार आ गई, जो दंगाई लोग थे उनकी फटी पड़ी है कि भाई दंगा करेंगे तो सीधे बुलडोजर चलवा देते हैं ये लोग, ये लोग जेल के अंदर डलवा देते हैं, ये लोग जो है बहुत बढ़िया तरीके से व्यवस्था कर देते हैं। तो अब इनको तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, करे तो करे क्या करे। तो खिसियानी बिल्ली खम्मा नोचे, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। अब यहाँ पे कोतवाल कौन है? नरेंद्र मोदी जी। चोर कौन है? कांग्रेसी। तो यहाँ पे जो है देश के विकास की बात करने वाले नरेंद्र मोदी जी, दंगाई कौन है? कांग्रेसी। तो कांग्रेसी जो है उल्टा चोर जो है कोतवाल को डांटने का प्रयास कर रहे हैं। सोशल मीडिया का जमाना है, देश के लोग सारी बातों को जानते हैं। और देखिएगा दो हज़ार चौबीस का ये, ये क्लिप रखिएगा आप, दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव से पहले ये लोग बोल रहे हैं हम सरकार बनाएंगे, हम सरकार बनाएंगे। विपक्षी विपक्षी बोल रहे हैं कि मोदी जी हारने वाले हैं, सरकार बनाएंगे। जैसे ये विपक्षी पूर्ण बहुमत से हारेंगे पूर्ण बहुमत से तो जीतेंगे मोदी जी। जैसे ही विपक्षी पूर्ण बहुमत से हारेंगे वैसे ही रोना शुरू कर देंगे कि ईवीएम में भूत घुस गया था, ईवीएम में भूत घुस गया था, ईवीएम में भूत भूत घुस गया था। तो ईवीएम हैक नहीं होता है। इन विपक्षियों को पता नहीं है कि मोदी जी ने देश के लोगों का दिल को हैक कर लिया है और पूरे देश के लोगों के दिलों में मोदी जी बसते हैं। इसलिए जो है देश के लोग जो है पूर्ण बहुमत की सरकार नरेंद्र मोदी जी की बनाने वाले हैं और चार जून को जो है वो फैसला आ जाएगा, आप देखिएगा।